Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका नेक्स्ट हो जाएगा थर्टी फोर, ठीक है। इससे पहले हमने क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में, ठीक है, किसमें, थर्टी थ्री में पोटेशियम क्लोराइड की संरचना के बारे में पढ़ा था। अब हम जानेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, ठीक है, जो कि आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। और आपका केमिस्ट्री का पोर्शन है, बीएससी आपका सेकेंड सेम के लिए, ठीक है, bsc 2nd semester, ठीक है। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की, ठीक है। कह रहा है अंतराफलक कोणों की स्थिरता, ठीक है, क्या है, स्थिरता का नियम क्या है, अंतराफलक कोणों की स्थिरता का नियम क्या है, इसको लॉन्ग आंसर में डिस्कस कर लिया गया है, ठीक है। अब कह रहा है समझाइए, क्या करना है, समझाइए किसी क्रिस्टल के फलक एक्स वाई तथा जेड अक्षों पर अंतःखंड क्रमशः कितना है, टू ए कॉमा थ्री बी तथा सी है, जहां ए बी सी क्रमशः एक्स कॉमा वाई कॉमा जेड अक्षों पर इकाई है। क्या है, एक्स वाई जेड अक्षों पर क्या है आपकी यूनिट है या इकाई है। तो मिलर घातांक निकालिए, क्या निकालना है आपको, मिलर इंडाइसेस निकालना है, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। क्या मिलर इंडाइसेस आपको क्या करना है, कैलकुलेट करना है, ठीक है। कब, एक्स वाई जेड पर जब आपका ए बी सी क्या हो, इकाई हो, ठीक है, और ए बी सी का मान दे रखा है क्या है, two A two two A three B और सी, ठीक है। और आपकी अक्षें कौन सी दे रखी हैं, एक्स वाई और जेड, ठीक है। चलिए तो हमें क्या करना है, मिलर इंडाइसेस आपको जो है निकालना है, ठीक है। माना क्या कह रहा है, किसी यूनिट सेल के अंतःखंड ए बी तथा सी हैं, कोई आपका इकाई सेल है, ठीक है। मान लो कोई क्या है आपका इकाई सेल, ये आपका क्या हो जाएगा, एक इकाई सेल है, ठीक है। क्या है आपका, एक इकाई सेल, ठीक है। ये क्या है आपका, एक इकाई सेल, ठीक। अब इसमें जो आपके अंतःखंड क्या है, ए बी सी है, ठीक है। मान लो इसमें अंतःखंड क्या है आपके, ए बी और आपका क्या है, सी है, ठीक है। इस तरह से इसको मान लो ए, इसको मान लो बी, इसको मान लो सी, ठीक है। तो ये क्या है आपके अंतःखंड है, जहां पर ये काट रहे हैं, ठीक है, वो क्या हो जाएंगे आपके अंतःखंड। अब अंतःखंड दे क्या कह रखा है आपका, ये क्या हो जाएगा आपका टू ए और ये क्या है आपका थ्री बी और सी क्या है आपका सी है, ठीक है। तो अंतःखंड क्या है, ए हमने क्या पढ़ा था टू ए और बी में क्या था थ्री बी और सी आपका क्या है सी। तो ये तीनों क्या है आपके अंतःखंड है, ठीक है, जहां पर ये तीनों एक दूसरे को काट रहे हैं, ठीक, इस तरह से।
तो ये क्या था आपका टू ए और ये क्या है आपका थ्री बी और ये क्या है आपका सी, ठीक है। तो इस तरह से अंतःखंड आपके दे रखे हैं। अब कह रहा है बाईस अंक, जब अंतःखंड आपके दे रखे हों, ठीक है, तो उन्हीं की इकाई क्या कहलाती है आपकी, बाईस अंक कहलाती है, ठीक है, बाईस इंडाइसिस। तो ये दो अंक क्या हो जाएगा आपका बाईस इंडाइसिस, ये थ्री क्या हो जाएगा आपका बाईस इंडाइसिस और ये क्या हो जाएगा आपका सी वन, ठीक है। इकाई है, उसने पहले लिख दिया कि सभी क्या है, एक यूनिट्स हैं, इकाइयां हैं। कह रहा मिलर अंक प्राप्त करने के लिए बाईस अंकों को, किसको, बाईस अंकों के विलोम लेने पर क्या करेंगे, अब जो आपके मिलर इंडाइसेस आए हैं टू थ्री वन, इनका क्या करना है, विलोम लेना है, ठीक है। विलोम लेने पर मिलर अंक प्राप्त होते हैं, तो इन तीनों का क्या कर लो, विलोम ले लो, ठीक है। तो क्या है, for getting Miller indices opposite of Weiss indices, ठीक है। तो भाई मिलर अंक प्राप्त करने के लिए क्या करा है, अपोजिट्स ऑफ वाइस इंडेसिस, ठीक है, वाइस इंडेसिस। तो इनका हमने क्या कर लिया, अपोजिट ले लिया है। किस तरह से, तो मिलर अंक लिख लो, क्या था आपका two one two three one, इनका अपोजिट क्या हो जाएगा one upon two, one upon three और वन अपॉन वन, ठीक है। अब क्या करना है, कह रहा है इन्हें पूर्ण पूर्ण पूर्णांक करने के लिए छह से गुणा कर देते हैं। कितने से गुणा कर देंगे, छह से, जिससे कि ये सभी क्या हो जाए, एक पूर्ण संख्या हो जाए, ठीक है। मल्टीप्लाइड बाय थ्री सिक्स कर दो, इसमें कितने से, छह से गुणा कर दो, तो क्या हो जाएगा one upon two into six, ठीक है। क्या हो जाएगा one upon two into six और one upon three into six, one upon one into six, ठीक है। तो सब में आपने क्या करना है, अभी छः से गुणा कर देनी है, ठीक है। One upon two into six comma one upon three into six comma one upon one into कितना हो जाएगा आपका सिक्स। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका छः बटे दो और यहाँ पर क्या हो जाएगा छः बटे तीन और यहाँ पर क्या हो जाएगा छः बटे एक, ठीक है। अब इससे काट दो, कितना आ जाएगा यहाँ पर आपका थ्री और यहाँ पर कितना आ जाएगा आपका टू और यहाँ पर कितना आ जाएगा आपका सिक्स, क्या आ जाएगा आपका, कुछ इस तरह से आपको एक संख्या मिल जाएगी, ठीक है। कितनी, थ्री टू सिक्स, क्या मिल जाएगा थ्री टू सिक्स। कब, जब जो हमारे पास बाईस अंक था उसका हमने क्या करा, अपोजिट लिया। क्यों, क्योंकि हमें क्या करना है, हमें मिलर इंडाइसिस ज्ञात करना है। क्या करना है, मिलर इंडाइसिस ज्ञात करना है, ठीक है। तो इनका अपोजिट लेने पर हमें क्या करना होता है कि एक संख्या को सबके मतलब ऐसा बनाना होता है जिससे कि सभी संख्याएं आपकी डिवाइड हो जाए, ठीक है। और एक आपकी जो संख्या आए वो कैसी आ जाए, एक रेशियो में आ जाए, ठीक है, फ्रैक्शनल नंबर ना रहे। तो इसलिए हमने क्या करा, इसमें छः से गुणा कर दिया। तो छः से गुणा करने के बाद आपका क्या आया, थ्री टू सिक्स, कितना आ गया भाई, थ्री टू सिक्स। यहाँ पर भी थ्री और टू और आपका क्या आ गया सिक्स। अब कह रहा है अतः मिलर अंक दो तीन दो छः हुए, क्या हुए मिलर अंक आपके थ्री टू सिक्स हो गए, ठीक है।
Miller indices are 3 2 6। तो ये आपके क्या होंगे, मिलर अंक होंगे, जो कि आपका बहुत ही ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है, हर बार पूछा जाता है। अर्थात मिलर घातांक क्या हो जाएगा, मिलर पावर क्या हो जाएगा आपका 326। अगर मिलर, मिलर घातांक की बात करें तो कॉमा नहीं लगाना है, ठीक है, एक पूरी संख्या बना के लिखना है, ठीक है। क्या हो जाएगा मिलर घातांक आपका 326, ठीक है, कितना हो जाएगा आपका 326 आपका मिलर घातांक के रूप में लिखा जाएगा। और मिलर अंक क्या हो जाएगा, होगा आपका थ्री कॉमा टू कॉमा सिक्स, ठीक है। तो इस तरह से आपने क्या करना है, मिलर अंक, ठीक है, क्या ज्ञात करना है, मिलर अंक को आपको ज्ञात कर लेना है, ठीक है। चलिए उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। मिलिए, मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए thanks for watching and share the video.